बहुत बड़ी दुखत खबर सामने निकल के आई है कि कोवीज सील्ड जिनके द्वारा लिया गया है उनमें ब्लोड क्लोटिंग की संभावना बन गई है और ये कमपनी ने भी स्विकार किया है तो इस वीडियो में आने का तातपड ये है कि हम लोग ICDS कर्मी जितने भी है सेविका, सहाई का या उनके फैमिली है हम लोग द्वरभी अत्यधिक मात्रा में कोवी सील्ड का ही पड़ियोग किया गया है यानि कि कोवीड-19 के प्रोटेक्शन से बचने के लिए हम लोग ने भी कोवी सील्ड का ही इंजेक्शन टीका लगवाए है तो क्या लगता है कि आखिर ये बात शत्य है या गलत है कोवीड-19 के प्रोटेक्शन के लिए हमने जो कोवी सील्ड का टीका लिया है क्या वो हमें हिर्दयागात ब्रेन स्ट्रॉक की बीमारी को पैदा कर सकती है क्या हमें ये बन सकता है तो अगर आप इस बात से अगर सोशल मीडिया पर देखे होंगे बहुत सारे वीडियो और अगर आप डर रहे हैं तो आपको मुझे 2-3 मिनट समय देने की सकता है आप मुझे 2-3 मिन अगर समय देते हैं तो मुझे लगता है कि मैं आपको साथ ही आपके फैमिली को बचाने में सहयोग प्रदान कर सकता हूँ ठीक है तो उसमें आगे हम लोग बढ़ेंगे उससे पहले कनलोद है कि आप मेरे चैनल को पहली बार भीट किया है तो किट के चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को दबा के ओल पर सेट कर लिजे कोवीड-19 के प्रोटेक्शन में जो हमने कोवी सील्ड का टीका लगवाया था उसके मालिक ने कोट में उपस्तित होकर खुद स्विकार किया है कि उनकी जो दवा है उस दवा में ब्लॉड क्लोटिंग की मात्रा है यानि ब्लॉड क्लोटिंग बन सकती है ठीक है लेकिन उनके द्वाड़ ये भी कहा गया है कि ये संभावना है जब टीका लग रहा है उसी समय यानि कि टीका लगने के कुछ दिन बाद ही ये संभावना बन सकती है कि ब्लॉड क्लोटिंग बनेगी या नहीं बनेगी और ब्लॉड क्लोटिंग बन रही है तो आपको किंटीन महामारी ने हमारे घर पर मौत की दस्तक बनकर खड़ी थी। उसी समय ये कोवी सिल हनुमान बनके हमारे सरीर में आया और कहा कि देख लेंगे तुम्हें। तो क्या इतनी बड़ी दवा जो कंटिनीव हमारे सरीर में तीन साल से दोड़ रही है और उस सबसे बड़ी महामारी को मात दी क्या वो आज हमको डड़ा सकती है बिलकुल नहीं। अगर उनको डड़ाना होता तो उसी समय ड़ा दी होती और उसी समय ब्लॉड क्लोटिंग बन गया होता और हम लोग को उसी समय स्ट्रॉक आ गया रहता लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यह बात जरूर है कि हर दावा का साइड इफेक्ट होता है। जैसे कोई भी दावा लीजिएगा तो उसका साइड इफेक्ट है। लेकिन आपको बता दिया जाए कि इस दवा से ये एफिक्ट है तो मुझे लगता है कि आप कोई भी दवा यूज नहीं कर पाएंगी, आप अपने सरीर के बचाव के लिए या किसी भी दुख में अगर कोई भी दवा यूज कर रही हैं, तो आप उसका side effect देख सकती हैं, कि उ 2021 के आसपास हम लोग ने फस्टी का लिया था, और 2021 से 2024 आ गया हम लोग के सरीटी में अभी तक ब्लोड क्लोटिंग की कोई संभावना नहीं है, नहीं कोई दिख रही है, तो क्या लगता है, डरने की जरुरत है नहीं, दूसरी चीज़, एक कहानी हम आपको बताएंगे, एक बीमारी होती है हीमोफिलिया, वो बीमारी जो होती है वो अन्वानसिक होती है, जेनेटिक होती है, यानि कि अगर हीमोफिलिया हमारे परिवार में किसी को है, तो वो सब को है, उस बीमारी से होता ये है कि अगर आपको खरोच भी लग गई और ब्लोड वहां से सर्कुलेट होने लगा, बाहर गिरने लगा, रक्त सराव होने लगा, तो उसमें रक्त जमने की छमता नहीं होती है, उसके कारण उनको बहुत ही बचाव करके रखा जाता था, कि कहीं से खरोच नहीं लगे, बावजूद इस बीमारी के ग्रसित होने करण उनकी पूरी फैमली समाप्त हो गई, तो हम लोग के सरीर में एक आलड़ी ऐसा तत्वे रहता है, जिसके कारण हमारे सरीर के अगर बलॉड बाहर सरकुले ठोड़े हैं, तो वो ठक्का बनाता है, ठीक है, दूसरी बात रही कोव सिल्ड के इस भ्यानक वीडियो जो चल रही है लगातार उससे डरने की जवरत नहीं है, कोविड सिल्ड के मालिक ने असपस्ट कहा है, कि मेरी दावा में ये संभावना है कि बलॉड क्लोटिंग बन सकती है, लेकिन कब कुछ दिनों तक हैं, कुछ दिनों में अगर बलॉड क्लोटिंग बन गई, तो संभावना बनती है, अधर्वाइज कोई डरने की जवरत नहीं है, तो हमारी जो फैमिली है, सेवी का, सहाई का और उनकी फैमिली, लगभग अधिकांस लोग कोविड सिल्ड का उपयोग किये हैं, तो कोविड सिल्ड के उपयोग करने वाली से मेर यही अपील है कि डरने की जवरत नहीं है, अगर आपके मन में सोसल मेडिया पर बहुत सारे वीडियो देखने के बाद संभावना बन गई है, डर बैठ गया है, तो आप अपने डर को हटाने के लिए इस वीडियो के माध्यम से जो जनकारी मिली है, संतुस्त है, तो ठीक है अधरवाइज आप अपने डॉक्टर से मिलके एक बार इसका चेकप करा सकते हैं कि आपके खून में क्लोटिंग बन रही है या नहीं, अगर क्लोटिंग बन रही है तो उसका इलाज भी है, बहुत सारे दवा आते हैं जो ब्लॉड को पतला करते हैं और हो जाता है उसका उमीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो से जानकारी मिलेगे, वीडियो अच्छा लगा अगरत लाइक कर दिए चैनल पर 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 बिटकर सबस्क्राइब कर दिजिये, शाथ ही एक अनुरोद और है कि इस वीडियो को सभी सेविकाओं के पास सेयर जरूर कर द